सो गाइज मैंने मिज आसीज एंड यू और वाचीं इंग्रेश सेल श्ट्रोक आज के क्लैस अर्दा कैसल में ऐसा हो सकता है कि फींड ब्रेवाइट का हमें डबल डबली में रीटार्न देखनी को मिल सकता है तो आज किसे उमलगें डिस्कुस करने वाले हैं चलिए सल्वी व कर सकते हैं और क्लैस आर्दा कैसल का सबसे बड़ा और ब्लॉगबस्टर मैच है रोमन रांज वसेस्ट्रू माके एर कि वीज़ में और इसवाल समय मैंच में भी काफ़ी जयादा है एकमाकर जी याיל उसुति हैं कि Fiend का हमें return देखने को मिल सकता है WWE के टेलीवीजन पे अभी सब कुछ दिन पहले ये update आई थी कि Fiend ने WWE के साथ मतलब ऐसा कह सकतो हो कि contract लिया है WWE ने अभी उनके साथ contract लिया है और Fiend का हमें जल्दी WWE में ऐसा हो सकता है कि return को मिल सकता है Summer Slam के बाद perfect time और के आज के class at the castle का main event ही है यहाँ पर पूरे 30 साल के बाद WWE अपने UK में को इंट करवा रही है तो हो सकता है इसकी UK में हमें और किसी का नहीं बल्कि Fiend Braveheart का आज के class at the castle में हमें return देखने को मिल सकता है जो भी इस match का result होगा Roman vs Mcintyre का इसको आके Fiend confront कर सकते हैं याद होगा गाईस की Roman और Fiend की जो rivalry है वह अभी incomplete है यानि की complete पूरी तरीका से नहीं हुआ था रोमाना का चैंपेसिप को जीत गये थे Fiend से ही और Fiend तो अपना चैंपेसिप लेंगे ही लेंगे Fiend तो बदला लेने में सबसे आगे रहते हैं तो हो सकता है गाईस की आज के class at the castle में Fiend Bray Wyatt का हमें WWE में return देखने को मिल सकता है और यह वाला चीज हमें आज ही देखने को मिल सकता है गाईस यानि कि आप कह सकतो हो कि 12 बजे के बाद ही यह वाला match हमें देखने को मिलने वाला है Roman vs Drew McIntyre के बीच में तो हो सकता है गैस की Fiend का हमें WWE में return देखने को मिल जाए बाकि let's see, देखो हमें क्या देखने को मिलता है लेकिन class at the castle में आप यह ओला चीज को expectation कर सकते हो देखते हैं क्या होता है, काफी ज़यद expectation लगाए जाड़ी है और हो सकता है यह भी, वो रुमन को confront भी कर सकते हैं या attack भी कर सकते हैं, तो देखते हैं guys क्या होता है class at the castle में यानि की आज रात को